तो सत श्री अकाल साਰਿਆਂ ਨੂੰ, मैं हूं prabh virk एंड थोड़ी सी तबीयत ख़राब है तो थोड़ा सा वीडियो में हो सकता है कि कहीं ना कोई कोई परेशानी लगे और इसलिए मैंने इतनी मोटी जैकेट पहनी है और कहीं कहीं ऐसे करके ये आवाज़ें भी कर सकती हैं शाएँ शाएँ सी, तो इसे भी इग्नोर करना। खैर पोको वालों ने एक नया बजट फ़ोन लॉन्च किया है, इस फ़ोन का नाम है पोको का C50। जानते हैं इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से कि क्या ये फ़ोन आपको लेना चाहिए। होप वीडियो अच्छी लगे, पहली बार चैनल पे आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। पहले अनबॉक्स करोगे इस फ़ोन को तो आपको यहाँ पे फ़ोन मिलेगा और यहाँ पे आपको माइक्रो यूएसबी केबल और चार्जर है, कोई कवर नहीं है तो आपको कवर अलग से खरीदना पड़ेगा। बाकी डिज़ाइन में बहुत सिंपल डिज़ाइन है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ओवरऑल पूरे फ़ोन पे एक टेक्सचर है जो आप फील कर सकते हो। अच्छा लग रहा है प्राइस के हिसाब से। फ़ोन उतना ज़्यादा मोटा भी नहीं है और आपको साइड से कर्व्ड एजेस वगैरह भी मिलते हैं तो कंफर्टेबल है फ़ोन पकड़ने में। वैसे इतना भारी भी नहीं है, सिर्फ 192 ग्राम का है और पीछे ही आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया है डिज़ाइन के अंदर एंड अच्छा काम कर रहा है, हर बार काम कर रहा है, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है बट हाँ काम हर बार कर रहा है। वैसे बिल्ड इस फ़ोन की एकदम सॉलिड है, पूरा प्लास्टिक से बना हुआ है, लेकिन हाँ कवर लगा लेना अच्छी बात रहेगी, वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। इवन टेम्पर्ड ग्लास भी लगा लेना, कोई कंपनी ने आपको स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा के नहीं दिया है। वैसे सामने आते हैं तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिलती है और ये एक नॉच वाली डिस्प्ले है, वो भी 720p। देखो डिटेल्स उतनी कुछ खराब भी नहीं है और उतनी कुछ खास भी नहीं है, लेकिन हाँ डिटेल्स आपको कम मिलेंगी। कलर्स वगैरह इस डिस्प्ले के काफ़ी आपको सही देखने को मिलते हैं। बाकी टच रिस्पॉन्स इस डिस्प्ले का काफ़ी सही लगा मुझे, कोई भी आपको टच इशूज़ वगैरह और स्लो फील नहीं होगी डिस्प्ले यूज़ करने में। ब्राइटनेस वगैरह भी अराउंड 400 निट्स की पहुंच जाती है, आप आउटर में इसे यूज़ कर सकते हो। तो डिस्प्ले में हाँ जरूर डिटेल्स कम मिलेंगी क्योंकि 720p है, लेकिन हाँ इस प्राइस में मुझे लगता है 720p ही मिलेगी, वो भी नॉच वाली। खैर साउंड क्वालिटी के लिए आपको सिंगल स्पीकर दिया गया है जो कि टॉप पे है एंड वो लाउड तो काफ़ी ज़्यादा है, डिटेल्स जरूर कम है बट हाँ लाउड काफ़ी ज़्यादा है, कॉल्स वगैरह मिस नहीं होंगी, मूवीज़ वगैरह भी आप देख पाओगे। हेडफोन जैक भी दिया नीचे एंड उसकी क्वालिटी और लाउडनेस दोनों आपको अच्छी मिलती है। अब आपको यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर मिलता है वो एक STOCK ANDROID वाला सॉफ्टवेयर है एंड ये ANDROID 12 पे बेस्ड है जो कि गो एडिशन है। गो एडिशन का मतलब पता क्या होता है, हल्का वर्जन है यहाँ पे ANDROID का। अब STOCK ANDROID है तो बहुत क्लीन देखने को मिलता है, कोई भी आपको उल्टे सीधे ऐप्स नहीं मिलेंगे, उल्टी सीधी एड्स देखने को नहीं मिलेंगी, कोई भी उल्टी सीधी परमिशन आपसे नहीं ली जाएगी। तो एक बहुत एक ये सही चीज़ है। लेकिन यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स भी नहीं मिलते हैं, जैसे ऐप लॉक नहीं है, ड्यूल ऐप्स क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप मिस जरूर करोगे। खैर सॉफ्टवेयर STOCK ANDROID होने की वजह से आपको बहुत रिस्पॉन्सिव देखने को मिलता है क्योंकि काफ़ी लाइट वेट है तो ज़्यादा फीचर भी नहीं है एंड इसकी वजह से ज़्यादा बग्स वगैरह भी आपको नहीं मिलते हैं एंड सॉफ्टवेयर रिस्पॉन्सिव तो है। अब performance कैसी है, क्योंकि सस्ता फ़ोन है तो हो सकता है अटकने के भी चांसेस हो। तो यहाँ पे प्रोसेसर तो ऐसे यूज़ किया है मीडियाटेक का हीलियो A22, तीन जी बी रैम है और थर्टी टू जी बी स्टोरेज आपको मिलती है एंड सरप्राइजिंगली काफ़ी सही काम कर रहा है। मैं तीन जी बी रैम वाला वेरिएंट यूज़ कर रहा हूँ, एक दो जी बी वाला भी आता है एंड तीन जी बी रैम में आपको ऐप ओपनिंग वगैरह काफ़ी सही देखने को मिलती है, बहुत स्लो फील नहीं होगा ये। और इवन आपकी रैम मैनेजमेंट भी अच्छी, छोटे छोटे ऐप्स ना ये रैम में रख भी लेता है, तो नॉर्मल काम में ये फ़ोन नहीं अटक रहा है। अब मम्मी पापा को ये फ़ोन दोगे तो वो कॉलिंग वगैरह करेंगे, व्हाट्सएप वगैरह करेंगे और मैसेंजर वगैरह यूज़ करेंगे, जो भी यूज़ करेंगे ना छोटे छोटे ऐप्स, वो ये करवा देगा। और छोटी गेमिंग वगैरह जैसे सबवे सर्फर, कैंडी क्रश वगैरह, वहाँ पे भी ये फ़ोन नहीं अटक रहा है। हाँ, हैवी गेमिंग करने की कोशिश करोगे या फ़ोन को अटकाना चाहोगे तो ज़रूर अटक जाएगा। जैसे COD में ग्राफिक सपोर्ट भी काफ़ी कम है एंड वहाँ पे आपको काफ़ी ख़राब सही गेम प्ले देखने को मिलता है, तो इतनी हैवी परफॉर्मेंस के लिए नहीं है। लेकिन आप अगर नॉर्मल काम करोगे परफॉर्मेंस इतनी ख़राब भी नहीं है। बैटरी के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है जो एक दिन आपका आराम से निकाल देगी। वैसे चार्जिंग टाइम थोड़ा सा ज़्यादा है, यहाँ पे दस वोल्ट का ही चार्जर है और दो घंटे पचास मिनट लगा देता है, लेकिन बैटरी लाइफ इसकी अच्छी है। नॉर्मल काम करोगे इवन डेढ़ दिन भी कई दिन चल जाता है। नेटवर्क के अंदर यहाँ पे फोर जी प्लस नहीं है और इवन वाईफाई के अंदर भी ना टू गीगाहर्ट्ज़ का ही सपोर्ट है, फाइव गीगाहर्ट्ज़ का सपोर्ट नहीं है, तो ये दोनों चीज़ों का ध्यान रखना। जियो सिम वगैरह मैंने टेस्ट की थी, एयरटेल सिम टेस्ट की थी, सब अच्छी चल रही थी, वोल्टी वगैरह काफ़ी अच्छा चल रहा था एंड ये दोनों सिम यूज़ करते हो दिक्कत नहीं आएगी। इवन कॉल क्वालिटी भी अच्छी है, सिंगल ही माइक है लेकिन कॉल में कोई दिक्कत नहीं आई। वैसे कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो यहाँ पे गूगल का डायलर नहीं है, यहाँ पे मीवो डायलर है और साइलेंटली चुपके से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, तो ये भी एक सॉफ्टवेयर में आपको फ़ायदा मिल गया। बाकी कैमरा आता है उसकी बात करते हैं। पीछे सिंगल ही कैमरा है जो कि है आठ मेगापिक्सल का एंड सामने आपको एक पाँच मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। साइड बाय साइड ही आपको दिखा देता हूँ, देखो जूम करोगे सिंपल चीज़ समझ लो कि आठ मेगापिक्सल और पाँच मेगापिक्सल की वजह से डिटेल्स तो नहीं आएंगी, इवन कलर्स भी इतने कुछ खास नहीं आ रहे, ओके ओके सा देखने को मिलता है। रात के अंदर देखो नाइट मोड भी नहीं है एंड वहाँ तो डिटेल्स और कम हो जाती हैं एंड नॉइज़ भी काफ़ी ज़्यादा आती है, कई बार ब्राइट इमेजेस आ जाती हैं, लेकिन हाँ यूज़ करने लायक इतना ज़्यादा नहीं है। बाकी वीडियो के अंदर भी ना टेन एटी पी थर्टी एफ के सपोर्ट है फ्रंट और बैक कैमरे से एंड देखो डिटेल्स नहीं है क्योंकि कम मेगापिक्सल है, स्टेबिलिटी भी इतनी कुछ खास देखने को नहीं मिलती। तो कैमरा ऐसा है, सिंपल समझा देता हूँ, किसी को कुछ भेजना है व्हाट्सएप वगैरह पे गुड मॉर्निंग मैसेज वगैरह कुछ खींच के भेजना है उतने तक चल जाएगा, लेकिन कहीं अपलोड करना है जैसे इंस्टाग्राम वगैरह पे और कहीं फेसबुक वगैरह पे तो क्वालिटी बहुत कम हो जाएगी एंड लोग आपसे पूछेंगे कौन से फ़ोन से आपने लिया है। तो अपलोड करने लायक नहीं है, किसी को भेजने लायक है उतना आप कर सकते हो। तो आखिरी में ये भी बता देता हूँ किन लोगों के लिए फ़ोन बना है। वैसे तो इसका प्राइस देखो सात हज़ार पाँच सौ तक आना चाहिए, उससे नीचे भी आ सकता है तो और बढ़िया होगा। तो एक बजट में से भी एक बजट फ़ोन है। तो अगर कोई पहली बार स्मार्टफोन यूज़ करना चाहता है एंड उतना ज़्यादा स्पेंड नहीं करना चाहता तो इस फ़ोन की तरफ वो आ सकते हैं। मम्मी पापा के लिए फ़ोन देना है क्योंकि वो नॉर्मल काम ही करेंगे और व्हाट्सएप पे मैसेज वगैरह भेजेंगे, उनका सिंपल सा काम होता है एंड वो सिंपल काम ये करवा देता है, तो उनको दे सकते हो। दादा दादी को ज़्यादा लोग वैसे गिफ्ट करते नहीं, लेकिन उन्हें भी आप गिफ्ट कर सकते हो, उनके लिए भी फ़ोन अच्छा होगा, वो कॉल वगैरह आपसे कर लिया करेंगे, फ़ोन अटकेगा नहीं, ऐसी चीज़ें वो करवा देगा। तो हाँ, ये चीज़ें अगर आपको स्मार्टफोन लेना है एंड ये तीन कैटेगरी में अगर आप फ़ोन आते हो तो ये फ़ोन आपके लिए बना है एंड फिर आप ये फ़ोन ले सकते हो। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। अगर ऐसी वीडियोस और देखनी है जो बहुत सिंपल हो, इधर उधर की बात ना हो एंड ट्राई करता हूँ आप लोगों को कहीं पर भी पैसा वेस्ट ना हो, तो होप वीडियोस अच्छी लग रही हो, सिंपल लग रही हो एंड आसानी से समझ आती होंगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना ताकि ऐसी वीडियोस मैं आपको और दे सकूं। लाइक करना एंड कमेंट करना ताकि ये वीडियो ना ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.